प्यारे बच्चों नमस्कार, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ विषय विज्ञान के अंदर अध्याय आठ बल तथा दाब पढ़ने वाले हैं। तो जो बच्चे चैनल को देख रहे हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और अपने साथियों को शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं आज का जो पाठ हमारा है वो बल से संबंधित है। तो सबसे पहले हमें बल के बारे में पता होना चाहिए भी बल क्या है, बल किसे कहते हैं। तो विज्ञान की भाषा में क्या होता है, अगर किसी वस्तु पर लगने वाले धक्के या खिंचाव को बल कहा जाता है। तो प्यारे बच्चों, हम धक्के को कहते हैं, जो धक्का लगाते हैं उसे कहते हैं अपकर्षण। क्या कहते हैं? अपकर्षण। और खींचते हैं उसे कहते हैं अभिकर्षण, अभिकर्षण। तो यहाँ पर, यहाँ एक बच्चा जो है वो दरवाजे को धक्का देकर बंद कर रहा है और यहाँ पर खींच के खोल रहा है। तो धक्का देना अपकर्षण होता है और खींचना अभिकर्षण होता है। तो विज्ञान की भाषा में बल किसे कहते हैं? किसी वस्तु पर लगने वाले धक्के या खिंचाव को बल कहा जाता है। तो और बल को किस में मापा जाता है प्यारे बच्चों? न्यूटन में मापा जाता है। बल को किसमें मापा जाता है? न्यूटन में, जिसको बड़े एन से लिखा जाता है। ठीक है, आगे है अन्योन्य क्रिया के कारण बल। प्यारे बच्चों, जब दो वस्तुओं के बीच अन्योन्य क्रिया होती है तब बल लगता है। बल लगने के लिए कम से कम दो वस्तुओं में अन्योन्य क्रिया होनी आवश्यक है। जैसे हम केवल कार के पीछे खड़े रहने से रहने से मात्र से उसे गति नहीं दे सकते। क्या दे सकते हो? कार के पीछे अगर आप जाके खड़े हो जाओ तो क्या कार, कार गति में आएगी? नहीं। जब तक हम कार को धक्का नहीं लगाते तब तक वो नहीं आती गति में। इस प्रकार हमारे व कार के मध्य यह अन्योन्य क्रिया होती है। तो यहाँ पर देखो चित्र में दिखाई दे रहा है, एक बच्चा एक बक्से को धक्का दे रहा है और हाथों से धक्का लगा रहा है, तो ये बक्से के संपर्क में आ गया ना, तो हाथ और वस्तु इन दोनों का संपर्क हुआ तो अन्योन्य क्रिया हुई, धक्का लगा। यहाँ पर ये अगर खींचता है तो भी हाथ और वस्तु के बीच संपर्क है। तो इससे हम समझ सकते हैं कि जब दो वस्तुओं के बीच अन्योन्य क्रिया होती है तो बल लगता है। बलों की खोजबीन, बल का परिमाण, किसी वस्तु पर एक ही दिशा में लगाए गए बल जुड़ जाते हैं। तो प्यारे बच्चों, जैसे यहाँ पर चित्र में मैंने बताया है, दो बच्चे हैं इस पत्थर को धक्का दे रहे हैं, तो ये बच्चा जो है वो एफ वन बल लगा रहा है और एक दूसरी लड़की जो है वो एफ टू बल लगा रही है। तो कुल नेट बल एफ आर दोनों के द्वारा लगने वाला, तो जब किसी वस्तु पर एक ही दिशा से बल लगाया जाता है तो उस वस्तु पर लगने वाला कुल यानी नेट बल दोनों बलों के जोड़ के बराबर होता है। मान लो दोनों पाँच पाँच न्यूटन के बल लगा रहे हैं तो एफ आर क्या होगा? एफ आर होगा दोनों का जोड़ पाँच प्लस पाँच, यानी कितने न्यूटन? दस न्यूटन का बल होगा। तो एक ही दिशा में लगाए गए बल जुड़ जाते हैं।
आगे चलते हैं, यदि किसी वस्तु पर दो बल विपरीत दिशा में कार्य करते हैं तो इस पर लगने वाला कुल नेट बल दोनों बलों के अंतर के बराबर होता है। तो देखो अब दोनों बच्चे आमने सामने लग गए, तो इस ये एफ वन बल लगा रही है, ये एफ टू, तो कुल नेट बल F R F one minus F two. अगर दोनों बराबर हैं, पाँच में से पाँच गया तो कुल नेट बल क्या आएगा, शून्य, और ये वस्तु कहीं नहीं हिलेगी। मान लो लड़की का बल ज़्यादा है, लड़के का कम है, तो एक न्यूटन बल का अंतर आ गया ना, तो लड़की का बल ज़्यादा है तो ये पत्थर को लड़के की तरफ खिसका देगी। तो जिस तरफ कम बल होगा उस तरफ वस्तु खिसकेगी। आगे चलते हैं, इसमें जब दो वस्तु विपरीत दिशा में बराबर बल लगाया जाए तो नेट बल शून्य होता है। नोट, यदि किसी वस्तु पर विपरीत दिशा में लगने वाले बल बराबर हैं तो उस पर लगने वाला नेट बल शून्य होगा। तो यहाँ पर रस्साकसी के खेल में देख सकते हैं आप, यहाँ पर रस्सा है जो अपनी जगह पर स्थिर है, मतलब दोनों तरफ से जो बल है एफ वन और इधर से एफ टू जो बल लग रहा है वो दोनों तरफ से क्या लग रहा है, बराबर बल लग रहा है, तो दोनों का जो अंतर आएगा वो शून्य आएगा। आगे चलते हैं, बल वस्तु की गति की अवस्था में परिवर्तन कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। किसी वस्तु पर लगाया गया बल उसकी चाल बदली, उसकी चाल बदली जा सकती है। यदि लगाया गया बल गति की दिशा में है तो वस्तु की चाल बढ़ जाती है। आपने देखा होगा एक बच्चा टायर को पीछे से छड़ी से चोट मारता है तो वो चलती है, अगर वो ज़ोर ज़ोर से चोट मारता रहता है तो उसकी स्पीड है, चाल है, वो तेज़ हो जाती है। सामने से कई बार वो रोकता है तो सामने लगा देता है, तो विपरीत दिशा में बल लगाए तो वो रुक जाती है। यदि बल वस्तु की गति की विपरीत दिशा में लगाया जाए तो वस्तु की चाल कम हो जाती है। किसी वस्तु की चाल अथवा उसकी गति की दिशा अथवा दोनों में होने वाले परिवर्तन को उसको गति की अवस्था में परिवर्तन द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। अतः बल द्वारा किसी वस्तु की गति की अवस्था में परिवर्तन कर सकते हैं। तो आपने देखा होगा बल्लेबाज जो होता है वो गेंद को चोट मारता है, ठीक है, तो यहाँ पर गेंदबाज इधर गेंद फेंकी, इसने गति की दिशा बदल दी, तो यहाँ पर जब उसने फेंकी उसकी चाल ज़्यादा थी तो यहाँ थोड़ी कम हुई, फिर वापस स्पीड बढ़ गई। तो यहाँ पर अगर चाल, चाल और दिशा दोनों बदलते हैं तो उसे गति की अवस्था में परिवर्तन कहते हैं। तो इसके बाद में यहाँ चित्र में देख सकते हो आप, बल पहले गेंद जो है वो विरामावस्था में है, यहाँ पर इसको धक्का देने पर गतिशील हो गई, फिर इसके आगे हाथ लगाने पर वापस रुक गई। तो बल लगाकर किसी वस्तु की गति की अवस्था में परिवर्तन कर सकते हैं। बल किसी वस्तु की आकृति में भी परिवर्तन कर सकता है, बिल्कुल सकता, कर सकता है। यह सत्य है कि बल लगाने से वस्तु की आकृति परिवर्तित हो जाती है। जैसे यदि हम एक फूले हुए गुब्बारे को हथेलियों के मध्य दबाएं तो उसकी आकृति बदल जाती है। रबड़ की गेंद को दबाने पर उसकी आकृति बदल जाती है। तो आपने ये करके देखा होगा। और यहाँ पर देखो एक पेस्ट जो होता है उसको हम जब दबाते हैं तो पेस्ट बाहर निकल आती है, तो आकृति बदलती है। यहाँ पर जो आटा है गूंदा हुआ, उसको हम जब दबाते हैं तो उसकी आकृति हम ऐसे कर सकते हैं और बल लगाने पर उस लोई से हम क्या कर सकते हैं, रोटी बेल सकते हैं। देखो तो यहाँ पर सब पर बल लग रहा है और बल लगने से आकृति बदल रही है। तो किसी वस्तु पर बल लगाकर उसके आकार या आकृति को बदल सकते हैं। इसके बाद में बल कितने प्यार के प्रकार के होते हैं बच्चों? बल दो प्रकार के होते हैं, संपर्क बल और असंपर्क बल। तो पहला संपर्क बल है, यदि किसी वस्तु पर लग, बल लगाने के लिए वस्तु के साथ सीधा संपर्क करना पड़े तो वह बल संपर्क बल कहलाता है। जैसे यदि हम किसी पानी की बाल्टी को उठाते हैं तो बाल्टी को हाथ से संपर्क आवश्यक है। तो ये सारे संपर्क बल के उदाहरण हैं। एक पुस्तक को उठाते हैं या धकेलते हैं तो इसके साथ संपर्क हुआ है, भारी बक्से को खिसकाते हैं तो संपर्क हुआ है, बाल्टी को उठा रहे हैं संपर्क हुआ है। संपर्क बल वह बल होता है जो दो वस्तुओं के बीच संपर्क या स्पर्श के कारण होता है। तो जहां दो वस्तुओं का स्पर्श हो, संपर्क हो, तब बल लगे वो संपर्क बल होगा। तो आप आसानी से उसको पहचान सकते हैं। जैसे पेशीय बल, पेशीय बल कब लगता है? इसमें बल हमारी शरीर की मांसपेशियों द्वारा लगता है। हमारी मांसपेशियों के क्रिया स्वरूप लगने वाले बल को पेशीय बल कहते हैं। पेशीय बल एक संपर्क बल है, यह वस्तु के संपर्क के माध्यम से ही कार्य करता है। तो यहाँ पर ये पेशियाँ हैं, शरीर की मांसपेशियों द्वारा लगाए गए बल को पेशीय बल कहते हैं। इसके बाद में घर्षण बल। घर्षण बल क्या? दो वस्तुओं की सतह के मध्य कार्यरत बल, यह बल गति की अवस्था में परिवर्तन कर देता है। इसकी दिशा सदैव गति की दिशा के विपरीत होती है, क्योंकि यह बल दो सतहों के बीच संपर्क से उत्पन्न होता है, अतः यह भी एक संपर्क बल का उदाहरण है। तो कार देखो सड़क पर चलती है, पहिए और इस सड़क के बीच, इस कार की गति इधर है और इस पहिए और सड़क के बीच एक बल काम कर रहा है जिसको घर्षण बल कहते हैं। ये क्या है, इसकी गति की विपरीत दिशा में लगता है। तो ये भी दो वस्तु मतलब सड़क और कार के टायर के बीच संपर्क होने से लगा ना, तो ये भी संपर्क बल का उदाहरण है। तो घर्षण बल संपर्क बल का एक प्रकार है, क्योंकि यह घर्षण बल दो पृष्ठों के संपर्क में आने पर लगता है। इसके बाद है असंपर्क बल। जब किसी वस्तु पर किसी अन्य वस्तु के संपर्क में आए बिना बल लगता है तो वह असंपर्क बल कहलाता है। जैसे दो चुंबकों के समान ध्रुव एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं तथा असमान ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, यह बल बिना संपर्क में आए कार्य करता है, अतः यह एक प्रकार का असंपर्क बल है। चुंबक जो बल लगाती है, जब दो चुंबक मतलब एक चुंबक ये है और एक चुंबक ये है, अगर ये इसका एन सिरा इसके एस के पास आए तो दोनों एक दूसरे को अपनी तरफ खींचते हैं। अगर दूसरी चुंबक और दूसरी चुंबक इसके दोनों ध्रुव उत्तर उत्तर जैसे पास मिलाएं तो एक दूसरे को दूर भगाते हैं, ये इसको इधर भगाएगा इधर को भगाएगा, तो संपर्क में आए बिना बल लग रहा है, तो ये असंपर्क बल का उदाहरण है। उसी प्रकार से जैसे एक जो हमारा प्लास्टिक स्केल होता है उसको सर में रगड़ें और यहाँ पर कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े डाल दें तो क्या होता है, टुकड़ों को अपनी ओर आकर्षित करता है। तो यहाँ पर भी एक बल काम करता है जिसे स्थिर विद्युत बल कहते हैं। और एक पृथ्वी जो है सभी वस्तुओं को अपनी तरफ खींचती है तो वो गुरुत्वाकर्षण बल होता है। ये सभी असंपर्क बल के उदाहरण हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, देखो गुरुत्वाकर्षण बल असंपर्क बल का उदाहरण है क्योंकि यह बिना स्पर्श किए लगाया जाता है। तो पृथ्वी, यहाँ पर एक पेड़ है, उससे सेब टूट के गिरा तो पृथ्वी ने उसको अपनी तरफ खींचा तभी उस पर गिरा। और यहाँ पर नदियाँ नीचे की तरफ बह रही है, वो भी इस बल के कारण से बह रही है। तो ये असंपर्क बल का उदाहरण है। इसके बाद में चुंबकीय बल, दो चुंबकीय ध्रुवों के बीच अथवा चुंबकीय ध्रुव तथा किसी चुंबकीय पदार्थ के बीच लगने वाला बल असंपर्क बल का उदाहरण है। इसके बाद में स्थिर विद्युत बल मैंने आपको पहले भी बता दिया। एक आवेशित वस्तु द्वारा किसी दूसरी आवेशित अथवा अनावेशित वस्तु पर लगाया गया बल स्थिर विद्युत बल कहलाता है। तो वस्तुओं के संपर्क में न होने के कारण भी यह बल लगता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक आवेशित वस्तु द्वारा दूसरी आवेशित वस्तु पर संपर्क न होने पर भी एक बल लगाया जिसे जिसे स्थिर विद्युत बल कहते हैं। अगर इस और इस छड़ी यानी प्लास्टिक का जो स्ट्रा है, इनमें बराबर एक जैसा समान आवेश है तो एक दूसरे को दूर भगाएँगी। अगर विपरीत आवेश हैं तो एक दूसरे को आकर्षित करेंगी। चुंबक वाले विश्व में सभी वस्तुएँ चाहे वह छोटी हो या बड़ी हो एक दूसरे से ऊपर बल लगाती हैं, जैसे गुरुत्व बल कहते हैं, आकर्षण बल है। तो यहाँ पर पृथ्वी द्वारा लगाया गया गुरुत्वाकर्षण बल दिखाया गया है। प्रत्येक वस्तु पर पृथ्वी द्वारा लगाए जाने वाले आकर्षण बल यानी गुरुत्वाकर्षण बल को पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। गुरुत्वाकर्षण बल वास्तव में विश्व प्रत्येक विश्व गुरुत्व केवल पृथ्वी का में सभी वस्तुएँ चाहे वे एक दूसरे के ऊपर बल लगाती हैं, ये कहलाता है। ये गुण नहीं है, छोटी हो या बड़ी गुरुत्वाकर्षण बल कहलाती है। इसके बाद में आता है दाब। किसी वस्तु के प्रति एकांक पृष्ठ पर क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को क्या कहते हैं? दाब। जैसे ये हमारे पास इतना एरिया है, इसकी एक इकाई लंबाई है और चौड़ाई है, लंबाई और चौड़ाई इसकी बराबर है। इस पर जो बल लग रहा है एफ, इसका क्षेत्रफल ए है, वो प्रेशर कहलाता है। तो प्रेशर का फॉर्मूला क्या आता है? दाब बराबर बल यानी फोर्स और बटे में क्षेत्रफल, ये फॉर्मूला होता है। तो प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को क्या कहा जाता है? दाब कहा जाता है। तो ये दाब बराबर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर किसी पृष्ठ का क्षेत्रफल जितना कम होगा दाब उतना ही अधिक होगा। तो देखो यहाँ पर एक मैं छोटा एरिया लेता हूँ और यहाँ पर एक बड़ा एरिया लेता हूँ। इसकी लंबाई और चौड़ाई 10 है, इसकी मान लो एक और एक है। तो यहाँ पर दोनों पर प्रेशर निकालेंगे तो यहाँ पर क्षेत्रफल एक गुणा एक एक हो गया, मतलब दोनों पर हम बल लगा रहे हैं 10 न्यूटन। कितना न्यूटन? इस पर भी 10 न्यूटन और इस पर भी 10 न्यूटन। तो यहाँ पर जो फोर्स है वो ऊपर आएगा, एरिया नीचे आएगा। दूसरी अवस्था में जो फोर्स है वो ऊपर आएगा और एरिया नीचे आएगा। तो यहाँ पर दस दस पास्कल क्या आ गई? प्रेशर आ गई। यहाँ पर 10 लाएँ, दस से दस को काटेंगे, एक पे कटेगा तो एक पास्कल। तो देखो दाब कहाँ कम लग रहा है, जहाँ पर एरिया बढ़ गया, यहाँ एरिया ज़्यादा है तो दाब कम लगा, यहाँ पर एरिया कम है तो दाब ज़्यादा लग रहा है। क्यों क्यों लग रहा है? क्योंकि सूत्र के अंदर क्षेत्रफल नीचे है, नीचे है, दाब और बल ऊपर है, तो दाब बल के समानुपाती है और क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती। जैसे क्षेत्रफल बढ़ेगा वैसे दाब घटेगा, उल्टा संबंध हो गया। तो दाब बराबर क्या होता है? बल बटा क्षेत्रफल होता है। अगर दोनों ऊपर हैं, दाब बल के साथ साथ बढ़ेगा और दाब क्षेत्रफल के साथ घटेगा। अगर क्षेत्रफल कम होता है तो दाब बढ़ेगा और क्षेत्रफल जो यहाँ पर ज़्यादा होगा तो दाब घटेगा, और दाब घटेगा तो हमारे लिए फ़ायदा भी है और नुकसान भी है कई बार। तो यहाँ पर देखो एक कील जो है उसके नुकीले सिरे को हम दीवार में ठोकते हैं, यहाँ पर कील का नुकीला सिरा दीवार में ठोकते हैं। कारण क्या है? एक तरफ वाला चौड़ा होता है, ऐसे होता है। तो यहाँ पर क्या है, एरिया कम है, एरिया कम है तो P बराबर क्या होगा, फोर्स ज़्यादा होगा, ए नीचे ना, तो यहाँ पर प्रेशर ज़्यादा होगा, फोर्स के कारण से हम कील को आसानी से ठोक सकते हैं। अब यहाँ पर एक कुली जो है वो सर पे कपड़ा रख के ऊपर चीज़ें उठाता है, तो वो क्या करता है, यहाँ पर एरिया को क्या कर रहा है, बढ़ा रहा है। एरिया बढ़ेगा तो यहाँ पर फोर्स घटेगा और फोर्स के साथ साथ प्रेशर है वो घटेगा, तो हम उस उस वस्तु को आसानी से उठा सकते हैं अपने सर के ऊपर। तो कुली यही काम कर रहा है। एक उदाहरण और भी होता है, जो बैग होते हैं कंधे पर उठाने वाले, उसकी जो बदरी है वो पट्टी है वो चौड़ी बनाई जाती है। अगर पतली बना दे तो वो हमारे कंधे में बैठ जाएगी। चौड़ी बनाने से क्या होगा, प्रेशर बढ़ बढ़ेगा या कम होगा? कम होगा। कम होगा तो उसको हम आसानी से उठा सकते हैं। अगर पतली है तो प्रेशर ज़्यादा होगा। द्रवों तथा गैसों द्वारा लगाया गया दाब। द्रव के अंदर द्रव के अणु भिन्न भिन्न दिशाओं में अनियमित गति करते हैं। ये परस्पर तथा बर्तन की दीवारों से टकराते रहते हैं। बर्तन की दीवारों तथा तली अणुओं के टक्कर के कारण बल का अनुभव करती है। तो बर्तन की दीवार तथा तली के प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को द्रव का दाब कहते हैं। तो यहाँ पर देखो पानी डाला हुआ है, इस बोतल के साइड में यहाँ पर एक सुराग निकाल करके पाइप लगा के गुब्बारा लगा दिया। जब पानी डालते हैं तो गुब्बारा फूल जाता है। इस, इससे मैं ये सिद्ध होता है कि द्रव बर्तन की दीवारों पर दाब डालता है और समान दाब डालता है। तो यहाँ पर हमने समान ऊंचाई पर सुराग किए और पानी जो गिर रहा है वो समान दूरी पर गिर रहा है। इसका मतलब द्रव की दीवारों पर समान गहराई पर समान दाब होता है। वायुमंडलीय दाब क्या होता है? प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले दाब बल को दाब कहते हैं। हमारे चारों ओर भी वायु द्वारा लगाए गए दाब को वायुमंडलीय दाब कहते हैं। और वायुमंडलीय जो दाब होता है वो किससे मापा जाता है? बैरोमीटर नामक यंत्र से मापा जाता है। यहाँ पर दिखाया हो बैरोमीटर।
इसके बाद में पृथ्वी की सतह पर वायुमंडलीय दाब ज़्यादा है और ऊंचाई पर जाने से वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है। इसीलिए अगर हम मतलब हवाई जहाज़ में बैठे हों, पेन अपना साथ ले जाएँ तो पेन की स्याही बाहर आ जाती है, क्योंकि यहाँ पर पृथ्वी के ऊपर पेन और स्याही जो है वो दाब दोनों में बराबर होने के कारण से वो बाहर नहीं आती। लेकिन जब ऊपर जाती हैं तो पेन के अंदर स्याही का दाब ज़्यादा है और बाहर दाब कम हो गया तो स्याही बाहर आ जाती है। और कई बार नीचे भी ऐसा हो जाता है दाब के कारण से स्याही फेंक देता है पेन, तो वो दाब के अंतर के कारण से ही फेंकता है। तो प्यारे बच्चों, ये था आपका पाठ बल तथा दाब जो हमने यहाँ पर डिस्कस किया। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद।